हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो बनने वाला है वो है कि एसन का जो प्रोजेक्टर होता है उसके की स्टोन की जो सेटिंग होती है उसको हम कैसे सेट कर सकते हैं और उसके जो होरिजंटल वर्टिकल जो इसके कॉर्णर होते हैं उनको हम कैसे सेट कर सकते हैं यह मैं आज की वीडियो में इसको कंप्लेटली बताने वाला हूं यह मेरा एक्शन का प्रिंटर है जिसका मॉडल नंबर और EBS41 है यह इसके की मेन्यू है इसके थुरू आप जो है डिस्प्ले सेटिंग को यहां से सेट कर सकते हैं अभी मेरा प्रोजेक्टर जो है ओन हुआ है मैंने ओन किया है इसको इसमें जो है मेंली जो होम की है इसमें मेन्यू की है शोर्स की है और HV होरिजंटल वर्टिकल की है, कि यह हम्- rugged commence के सकते हैं हमारी कोई-bbing meeting अग रहोती है मिसको on करते हैं तो अगर कर सकते हैं जो कि इसमें जो है ना वेठे इसमें एक safety के लिए लेगे दिया हुए लेज के लिए आप चलते हम डिस्पले पे इसमें इमेज है, सिगनल है, सेटिंग एस्टेंड है, नेटवर्क है, रिको है, इटो है, रिषेट है आप इमेज में जो है आपको इमेज किस तरीके से चाहिए हो आप यहां से सेट कर सकते हैं और नीचे सेटिंग है, सेटिंग में जो है वाफ की स्टोन की जो सेटिंग है, जूम इन, जूम आउट का जो सेटिंग है, वह आप यहां से सेट कर सकते हैं, इमेज में जो है कलर मोड आप यहां से कर सकते हैं, जिसे पर्जेंटरेशन मोड है, मोभी मोड है, वीडियो मोड जिससे बॉलते हूं, तो इस तरगी निसको कर सकते हैं, यह रिमोट है, में इस की थुरवभी जो हमारे की दीए हुई थी, जैसे मेन्यु की हैं, messy sold यह horizontal vertical जो left-right की की हैं हम इससे इसको set कर सकते हैं आप प्रीमोर से भी कर सकते हैं और प्रोजेक्टर की की से भी कर सकते हैं यह मेरा जो है प्रोजटर ओन हुआ है इसमें देखिए मेरा प्रोजटर तफ़ा केड़ा वी शो कर रहे आपको अब इसको हम इसको फिक्स करेंगे कैसे करते हैं मैं आपको बताने वाला हूं इसके लिए दोस्तों क्या बोलते हैं मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरी आने वाली जो next वीडियो हैं उनको अगर देखना चाहते हैं तो उसके लिए चैनल को कि जो notification बटन है उसको क्लिक कीजिए यह है मेरा अब इसमें जो second नमबर में signal है signal में क्या है signal में यह source है आपको वीडियो किस तर किस है एक HDMI का होता है एक USB का होता है या VJ का है तो वह आपको source यहां से set करना है अब यह मेरा की स्टोन का एक होता है quick corner का एक है HV की स्टोन HV का मलब है कि horizontal vertical की स्टोन और quick corner का है कि आप corner के तुरू उसको set कर सकते हैं यह मैंने quick corner का open किया है तो इसको जो है जहां पर आपको yellow color के triangle बनके आ रहे है उस area को उस corner को आप फिक्स कर सकते हैं आपको अब करना है तो आप कर सकते हैं और इसको left करना तो left कर सकते हैं जिस corner पर आपका yellow triangle है सिर्फ उसी corner को आप set कर पाएंगे हर corner के लिए आपको अलग अलग जो है अलग अलग जो है आपको फॉर्मेट दिया गया है उसके थुरू आप जो है set कर सकते हैं हर corner के लिए अलग अलग image है तो जिस image को आपको जिस corner को आपको करना है set उसको जो है उस image को open करके उस पर double उस पर ok करेंगे जाके और उसको up-down करेंगे left right करेंगे तो आपको जो है वो set हो जाएगा आपको जितना up करना है जितना down करना है वो अपने image को recording आप उसको set कर सकता है अब देखे अभी जैसे मैंने पहले दूसरी वीडियो थी अभी दूसरा मैंने corner open किया है यह देखे सबसे नीचे rare set के corner के लिए है ऐसी हर corner के लिए अलग-अलग adjustment के लिए है इसमें आप हर corner के लिए अलग-अलग उसको open करेंगे और उसको set करेंगे कि मैंने अभी इसको मैंने set किया है देखे मेरा projector का जो display है वह पहले से बेटर हो चुक है कि अगर आपको अगर आपको skin क्या बोलते हैं अगर आपको छोटी है तो उसके according आप उसको जो है set कर सकते हैं यह मेरा left hand का है left hand side में जो corner है नीची वाला corner उसको यहां से set करेंगे कि इसकी बाद एक और setting होती है इसमें यह तो हमारा quick corner की setting है वह होती है दोस्तों यह हमारे setting थी quick corner की जो हमारे क्या बोलते है प्रोजटर की quick corner है जो हमारे corner है सारे चारों के चारों उनकी setting थी अब हम जाते हैं keystone पर यह हम अभी हमारा नीची वाला quick corner का था अभी जैसे हम दोस्तों आपको पता मैं जाएगे हमें कैसे यहां से set करना होता है रोके करेंगे तो हमेरे इसकी थी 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 किस्टोन पर जाएंगे और यहां पर आप वी की स्टोन और एच क्यू स्टोन इन दोनों को जो है यहां से set करके image को यहां पर जो आपको numbering आ रहे है कि कितने पर आपको vertical रखना है कितने पर आपको horizontal रखना है उसके according आप जो हैं screen को set कर सकते हैं यह दोस्तों हमारा पर दो option है एक है quick corner का और एक है आप हमारे पास horizontal वर्टिकल जो हम क्या बोलते हैं उसके numbering को चूच करके जो हमें हमारे display के लिए suitable है आपको क्या करना है अपने remote से menu के प्रस करने है और setting में जाना है setting में की स्टोन के अंदर जाना है कि स्टोन के बाद आपको जो है उसके अंदर आपको दो आप्सम लेंगे horizontal की स्टोन और स्ट कर लेना है कि आपको किस तरकिये से चाहिए आपकी screen और उसको set करके okay करके आपको escape करके बाहर आजाना है आपकी display जो है जैसे जैसे आप horizontal vertical को set करेंगे वैसे जैसे आपकी screen rotate होगी